Friends, welcome to lecture expert YouTube channel. और आज फिर मैं आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन भरी जो है वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें मैं आपके कुछ क्वेश्चन के जो है जवाब देने वाला हूँ। जैसे कई बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन चल रहा है कि क्या इस साल जो है बोर्ड नहीं रहेगा 10th का, New education policy आने से। और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिनके मैं आंसर आपको दूंगा, तो बने रहें इस वीडियो में और चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप नए हैं तो। तो चलिए मैं बता देता हूँ आपको कि पहला तो यही क्वेश्चन है कि जो ये नीति है वो लागू कब होगी। तो बच्चे जो हैं कुछ न्यूज़पेपर या फिर कई जगह पर ऐसा लिखा आ रहा है कि 10वीं का बोर्ड अब नहीं रहेगा, तो वो ये नहीं बता रहे हैं कि ये जो पॉलिसी है वो अप्लाई कब होगी। वो बच्चों को जो है कंफ्यूज कर रहे हैं कि इस साल बोर्ड रहेगा या नहीं रहेगा। मुझे भी जो है कई बच्चे पूछ रहे हैं कि जो बोर्ड है वो रहेगा या नहीं रहेगा इस साल। तो मैं आपको बता दूँ जो ये बोर्ड है 10th का वो अभी रहेगा आपके लिए। ये जो है 2022 या उसके बाद जो है अप्लाई होगा कि भाई जो 10th का बोर्ड है वो नहीं रहेगा। तो इसमें मैं यही बताने वाला हूँ वीडियो में। तो देखिए, नई नीति कब लागू होगी, क्या पढ़ाई का पैटर्न एकाएक बदल जाएगा? जितना भी ये पैटर्न है वो धीरे धीरे बदला जाएगा, पाँच पाँच या दो दो साल के गैप के बाद। एकदम नहीं बदलेगा ये पैटर्न, एक दशक में धीरे धीरे बदलाव होगा। यानी कि जो 10वीं की परीक्षा का नया पैटर्न है वो 2022 या 23 तक आएगा, यानी कि तब तक जो है बोर्ड बना रहेगा। उसी तरह से 2024-25 में जो है 12वीं का नया पैटर्न आएगा, तब तक जो 12वीं का सिस्टम जैसे चल रहा है वैसे ही चलता रहेगा। उसी तरह से जो प्री प्राइमरी की शिक्षा है और पहली कक्षा के लिए जो है उनमें 3 महीने का प्रोप्राइटरी मॉड्यूल सिस्टम बनाया जाएगा, यानी कि वो अगले साल से ही जो है अप्लाई हो जाएगा 2021 से। और जो 3 साल के बच्चों को आंगनवाड़ी में लाना सुनिश्चित है उसके लिए जो है वो 2023 या 24 में अप्लाई होगा। तो ये आपका एकदम से अप्लाई नहीं होगा। तो जो बच्चे सोच रहे हैं कि 10th का बोर्ड अब नहीं रहेगा, वो खुशी मना रहे हैं, तो उनके लिए खुशी की बात नहीं है। उनको जैसे तैयारी है वैसे ही तैयारी करनी पड़ेगी और अपनी मन लगाकर तैयारी कीजिए। तो यही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला था कि अभी जो है 10th का बोर्ड नहीं हटा है, आप उसी हिसाब से तैयारी कीजिए जैसे कर रहे हैं। तो thanks for watching this video.